हलो फ्रेंट्स वेलकम तो आवर यूट्यूब चैनल कॉंपेटिशनर फ्रेंट्स तोड़े वी आर गोईंग तो स्टार्ट अर्वी एल्पन टेक्नीशियन प्रिपरेशन येस फॉर सी बीटी टू की तयारी हम लोग कर आ रहे हैं अल्पन टेक्नीशियन की फ्रेंट्स डेली आपको करार है तो अगर आप इन सभी ट्रेंट्स में से किसी से भी हूं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए आपका टाइम लॉस नहीं करेंगे अब हम कॉश्यंस की तरफ बढ़ेंगे चलिए वर्सक्वेस्ट्वेस्चन हमारा टेलेस्कोप की खो किसमें होता है चलिए ओप्शिंस देखते हैं हम लोग एक्स रेस अलफा रेस बीटा रेस या गामा रेस देखीगा अलफा आपकी पॉजिटिव चार्ज केरी करती है बीटा नेगेटिव और गामा आपकी न्यूट्रल चार्ज केरी करती है तो करेक्ट ओप्शन ओप्शन बीच की दूरी को तरंग दैर दिखेते हैं इसके अलावा आयाम आवृत्ति इन में से कोई नहीं जी नहीं सारे ओप्षिन्स गलत हैं तरंग दैर दिखा जाता है ठीक है चलिए पदार्थ की सम्वेक के अनुपात में कौन सी भौतिक राशी प्राप्त की जाती है सम्वेक के से होता है सम्वेक का मतलब होता है द्रव्यमान गुडे वेक तो पदार्थ की सम्वेक के रेशियों से क्या मिलता है जब सम्वेक का रेशियों निकालेंगे तो हमको मास मिलेगा ठीक है बल गुडनफल है किसका द्रव्यमान और वेक का द्रव्यमान और त्वरण का भार औ और त्वरण का यह तो आपको अच्छी तरह पता होगा कि यह द्रवेमान और त्वरण का गुड़न फल है F बराबर M A ठीक है मास इंटू एक्सेलरेशन ओके चलिए आगे बढ़ेंगे हम लो निमने लिखित में से कौन सी राशी सदिश नहीं है सदिश राशी देखिएगा सदिश राशी को याद करने का एक छोड़ा सा ट्रिक है V या B यानि व या ब इससे जितनी भी राशिया होती है वो 99% quantitative होता है ठीक है तो sorry quantitative नहीं होता है आपका directional होता है सदिश राशी ठीक है तो जितनी भी यह होती है व या ब वाली वी या भी वाली वो सारी सदिश राशिया होती है ठीक है तो इसमें देखिए यह वाला है यह वाला है यह ब वाला है और यह आ से शिरू हो रहा है यानि आयतन यही जो है आपका अदिश्राशी है scalar quantity इसने कहा है कि कौन सी scalar quantity है तो यह scalar quantity है चलिए आगे बढ़ेंगे एक किलोमेटर दूरी का तात पर रहे है एक किलोमेटर की दूरी एक किलोमेटर यानि एक हजार मीटर बहुत आसान question आगे बढ़ेंगे तोरण ग्याद करने का सही formula क्या है तोरण ग्याद करने का formula देखिए यह अपने पढ़ा होगा a बराबर v minus u by t नहीं पढ़ा है तो याद कर लेजे इसके अलाबा बाकी कोई भी formula सही नहीं है यह v बराबर u plus 80 होता है यह minus वाला सही होता है यह plus वाला गलत है यहाँ पे होता है v बराबर u plus 80 यह भी गलत है यह भी गलत है तो इस तरह से आपका सारा गलत है चलिए यह दोनों तो same ही दे दिया है चलिए यह 2 है यह T है यह दोनों ही गलत है चलिए आगे बढ़ेंगे sulfur hexafloride अडू का आकार कौन सा होता है sulfur hexafloride का आकार होता है अस्टफल की है ठीक है octagonal next question एक तत्व X की बाहितम कक्षा में चार electron है hydrogen के साथ इसके योगिक का कौन सा सूत्र होगा देखिए electronic structure आपको बहुत अच्छी तरह सबका पता होना चाहिए configuration कैसा होता है एक बार आपने सीख लिया तो आप उसको बना लेंगे तो यह तो आप लोगोंने पढ़ा होगा यहाँ पे आपने technical में कैस्ट्री में भी पढ़ा होगा और अगर आप इंटर किये हुए हैं तो आपने वहाँ भी बहुत अच्छी तरह पढ़ा होगा तो इसको तो आपको ज़्यादा समझने की जड़त नहीं है चलिए option देखेंगे हम लोग X4H, X4H4, XH3, XH4 तो इसका correct option है XH4 यह चलिए आगे बढ़ेंगे तीसरे और चौते समू के oxide का सामाने गुड़ धर्म क्या है basic property क्या है इनकी general जो property होती है इनकी तीसरे और चौते गृप के oxide का तो देखेगा basic, acidic, basic या acidic या फिर neutral तो कौन सा इनका गुड़ धर्म होता है इनका दोनों ही होता है basic और acidic चलिए, correct option is A जिस तत्व की परमार में दो proton, दो electron, दो neutron हो उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है देखे, द्रव्यमान संख्या का एक formula होता है is equal to P plus N तो P आपका दो, N आपका दो तो द्रव्यमान संख्या आपकी हो गई 4, ठीक है ऐसे आप calculate कर सकते है तो correct option आपका हो गया B चलिए बढ़ेंगे next question की तरफ नमनलकित मैं से कौन सा electronic संरूपन धातो तत्वों के लिए होता है metallic elements के लिए कौन सा electronic configuration होता है इन में से कौन सा है ये पैचाना आपको तो देखेगा जो metallic के लिए होता है उसका complete cycle होता है यानि 2882 चलिए आगे बढ़ेंगे इसेशन की क्रिया कहां पर होती है इसेशन की जो क्रिया होती है वो कहां पर होती है अगर भाशे में अंडवाहिनी में अंडग्रंती में या योनी मार्ग में तो इसका correct option है अंडवाहिनी में चलिए next thyroid gland से थायरॉक्षीन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतर स्रावी हार्मोन कौन सा होता है तो देखेगा कौन सा हार्मोन होता है options देखते हैं सबसे पहले है TSH, FSH, LTH, ACTS तो याद कर लिजगा ये TSH होता है कशेरुक रज्जु में से कितनी जोड़ी तंतरिकाय निकलती है कशेरुक रज्जु जो होती है यानि कि आपकी स्पाइनल कॉर्ड उसमें से कितनी पेर ओफ नर्फ निकलती है A13, B33, C31, D12 तो इसका correct option होगा C31 31 पेर ओफ नर्फ निकलती है from the स्पाइनल कॉर्ड नेक्स पढ़ेंगे प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रन कियेंद्र कहां पर है जो प्रतिवर्ती क्रियाओं है उनका जो control system होता है वो कहां पर होता है तो देखीगा प्रमस्तिष में, अनुमस्तिष में कशेरुक रज्जु में या तंत्री कोशिका में तो इसका correct option है कशेरुक रज्जु में सारा command यहीं से रहता है control यहीं पर रहता है आपके spinal cord में चलिए निमने में से कौन सा धातु रोश्नी के बल में filament के रूप में यूज होता है बहुत आसान question है यह तो आपको बिल्कुल पता होगा कि टंगस्टन एज फिलामेंट यूज होता है पौर एन लाइटिग चलिए निमने में से किसे dry ice कहा जाता है यह भी बहुत अच्छा question है ठोस carbon dioxide को dry ice कहा जाता है चलिए निमने धातु में से कौन सा सामाने ताप पर द्रव होता है सामाने ताप पर liquid में जो रहता है वो कौन सा होता है यह भी बहुत अच्छा question है पारा natural temperature पर liquid form में होता है तो यह बहुत अच्छा question था यह था आज का आपका session next session में फिर questions लेकर आएंगे cultural advice classes चलेंगी thanks for watching